दोस्तों, एक और औषधि पौधा को मैं आपको बता देता हूँ। ये जो औषधि पौधा आपके अगर आसपास मिल जाए तो दोस्तों आप इसको ज़रूर तोड़ लीजिएगा, क्योंकि ये आपके लिए वरदान से कम नहीं है। दोस्तों, इसको आप ध्यान से देखिए, इस औषधि पौधे के कुछ इस तरह तो फूल होते हैं और ये बहुत ही चमत्कारी औषधि मानी जाती है। दोस्तों, इसका नाम है सहदेवी। जी हाँ दोस्तों, इसको सहदेवी के नाम से जानते हैं, पहचानते हैं और ये जंगलों में बरसात के समय में अपने आप उगताती है और दोस्तों ये जनवरी फरवरी तक रहती है। दोस्तों, ये है सहदेवी, इसको आप पहचान कीजिए, इसको आप प्रयोग कीजिए। तो दोस्तों, अगर आपको बुखार की समस्या है तो कैसा भी बुखार है, कितना भी पुराना बुखार है, अगर सहदेवी का प्रयोग कर लेते हैं तो बुखार को ये दूर कर देता है। उसके लिए दिव्य नुस्खा आप सुन लीजिए। सहदेवी के प्रयोग से अगर आप बुखार को परमानेंटली दूर करना चाहते हैं तो दोस्तों इसके लिए आप करेंगे क्या, मैं आपको बताए देता हूँ। ये सहदेवी का आप पंचांग ले लीजिए। पंचांग से तात्पर्य होता है जड़ सहित इसको उखाड़ना चाहिए और उखाड़ करके आपको इसको पानी से धोना चाहिए और फिर आपको सुखा लेना चाहिए, फिर इसका चूरन बना करके प्रयोग करें दोस्तों। तो सहदेवी मैं बुखार के लिए बता देता हूँ कि बुखार में इसका कैसे यूज किया जाएगा, बुखार में इसका कैसा प्रयोग किया जाएगा, वो सुन लीजिए। तो जिसको बुखार है, मलेरिया बुखार है, टाइफाइड बुखार है, दोस्तों एक दिव्य चमत्कारी नुस्खा है। डॉक्टरों से इलाज कराते कराते छक गए हैं, ठीक नहीं होता बुखार, परेशान हो गए, ज़िंदगी से तंग आ गए हैं, आपने बहुत प्रकार की मुसीबतें झेली हैं और ये वीडियो आपने देख ला, देख लिया तो दोस्तों समझ लेना आपकी ज़िंदगी बन गई। तो दोस्तों अगर आपको भी बुखार से कोई समस्या है, जैसे कि बार-बार बुखार आता है, किसी किसी को बहुत ज़्यादा बुखार आता है, इलाज कराते हैं तब तक तो बुखार ठीक रहता है और इलाज नहीं कराते तो बुखार एकदम फिर से हो जाता है। तो ऐसी समस्या से निजात पाने के लिए बार-बार आने वाले मलेरिया बुखार, बार-बार आने वाले चिकनगुनिया बुखार, बार-बार आने वाले मौसमी बुखार को या बार-बार आने वाले टाइफाइड जैसी समस्या वाले बुखार को भी दूर करने के लिए इस दिव्य और चमत्कारी औषधि का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों आपको करना क्या है मैं बता देता हूँ। कैसी भी प्रकार का बुखार है, कितना भी भयानक बुखार है, बुखार होते होते सीना दर्द करने लगा, बुखार आते आते आपकी भूख खत्म हो गई है, बुखार आते आते कमजोरी हो गई है, हाँफनी आने लगी है, चलने फिरने में असमर्थ हो गई है, शरीर के अंग अंग में दर्द होने लगा है, बहुत भयानक बुखार आ गया है, तो ऐसी बुखार को भी ये जड़ से ख़त्म कर देता है। नुस्खा क्या है सुन लीजिए। आपको ये द-, ये सहदेवी का पूरा सिस्टम जो है पंचांग ले लेना है आपको 100 ग्राम, याद रखिए सहदेवी का पंचांग लेना 100 ग्राम और आपको लेना है नीम की पत्तियाँ लेना है पचास ग्राम, तुलसी पत्ती लेनी है पचास ग्राम। सुन लीजिए, सहदेवी सौ ग्राम, तुलसी पत्ती पचास ग्राम, नीम की पत्ती पचास ग्राम, करंज बीज पचास ग्राम और दोस्तों सौंठ पचास ग्राम, अड़ूसा की पत्तियाँ सौ ग्राम। और इन सभी को ले करके दोस्तों आप कूट करके मोटा मोटा चूरन बना लीजिए। और फिर तीन दिन, जी हाँ दोस्तों, तीन दिन रेगुलर सुबह और शाम इसका प्रयोग करना है। कैसे प्रयोग करना है? 500 ग्राम पानी में, यानी कि आधा लीटर पानी में आप इस दिव्य औषधि को डाल दे तीन चम्मच और फिर सुबह आप उबाल करके, छान करके खाली पेट पी लीजिए। और फिर सुबह अगर डालते हैं तब उबाल करके शाम शाम को आप खाली पेट पी लीजिए। ये उबलते उबलते जब 100 ग्राम से भी कम रह जाए तब इसका सेवन करना है। अगर आप इसका प्रयोग कर लेते हैं तीन दिन लगातार और तीन दिन अगर आप भोजन छोड़ देते हैं, रोटी छोड़ देते हैं, अन्न छोड़ देते हैं, खाने में दूध फल का सेवन करते हैं, तो कितना भी पुराना बुखार हो, मलेरिया, चिकनगुनिया और आपका मौसमी बुखार, टाईफाइड बुखार, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ जड़ से ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।